हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 2 दिसंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो इसकी pdf आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में किसान उत्पादक संगठनों का समर्थन और विकास करने के लिए किसने उत्प्रेरक पुरस्कार पहल शुरू की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Grameen foundation India ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में best physician of Uttar Pradesh का अवार्ड किसे दिया गया? तो ये दिया गया है डॉक्टर गिरीश पांडे को, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट टेन मंथ की अगर आपको pdf डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। इस pdf में हमने जनवरी से लेकर अक्टूबर 2021 तक उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और अगर आपको केवल अक्टूबर महीने की उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की pdf डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप ये दोनों pdf डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, pdf डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है या फिर आप pdf डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और जो व्हाट्सएप नंबर है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो कोई भी दिक्कत होती है तो उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, ट्विटर के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ निम्न में से किसे नियुक्त किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Parag Agrawal को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख के रूप में निम्न में से किसने कार्यभार संभाल लिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, vice admiral R Hari Kumar ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष निम्न में से कौन बन गई है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Harshwanti Bisht. अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना में पाकिस्तान में करतारपुर साहिब और तमिलनाडु में वेलंकन्नी चर्च को जोड़ने की घोषणा की? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, दिल्ली सरकार ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य स्ट्रीट प्रोजेक्ट योजना शुरू करने जा रहा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, केरल सरकार। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन चेक देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Petr Fiala. अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में पहली बार ड्रोन से दवाइयों की डिलीवरी की गई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, मेघालय में। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी नार्स सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितने जिले खुले में शौच से मुक्त नहीं है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सैंतालीस जिले। प्रदेश के लगभग सभी जिले ओडीएफ और ओडीएफ प्लस की श्रेणी में पहुंच चुके हैं। सभी जिले खुले में शौच से मुक्त होने का दावा करते हैं, लेकिन नार्स यानी national annual rural sanitation survey की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश के अभी सैंतालीस जिले ऐसे हैं जिनमें कई परिवारों के पास अब तक शौचालय नहीं है और वह खुले में शौच जाने को मजबूर है। नार्स सर्वे की आई तीसरे चरण की रिपोर्ट में सबसे ज्यादा खराब स्थिति चित्रकूट और एटा जिले की बताई गई। इस सूची में तेईस जिले शामिल हैं जो पचानवे फीसद तक ही लोगों को शौचालय दे सके हैं। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट है, काफी अच्छे से आपको ध्यान रखना है कि जो नार्स सर्वे है उसके अनुसार एक रिपोर्ट जारी की गई, यानी नार्स का फुल फॉर्म ध्यान रखना है, नेशनल एनुअल रूरल सैनिटेशन। इसके अनुसार ये बताया गया कि उत्तर प्रदेश में अभी तक सैंतालीस जिले ऐसे हैं जिनमें वाकई में जो परिवार हैं, कई परिवारों के पास जो है शौचालय नहीं है और वे खुले में शौच जाने को मजबूर हैं। और इस रिपोर्ट के अनुसार ये बताया गया कि इसमें तेईस जिले ऐसे हैं जिनमें पचानवे फीसद तक लोगों को जो है शौचालय मिल चुके हैं। और इसके अनुसार जो सबसे ज़्यादा खराब स्थिति बताई गई है वो किन जिलों की बताई गई है, तो ध्यान रखना है चित्रकूट और एटा जिले की सबसे ज़्यादा खराब स्थिति बताई गई है। यानी ये भी ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा जो खराब स्थिति बताई गई वो चित्रकूट और एटा की बताई गई। और चित्रकूट में अगर देखा जाए कि कितने फीसदी परिवारों को शौचालय मिल चुके हैं तो केवल पैंसठ दशमलव तीन तीन, और अगर एटा की बात की जाए तो यहाँ पर अस्सी फीसद परिवारों को शौचालय मिल चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई ने हाल ही में कौन से एक्सप्रेसवे के निर्माण का प्रस्ताव रखा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Gorakhpur Siliguri expressway. भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई ने उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से बिहार से गुजरते हुए पश्चिम बंगाल में सिलीगुड़ी तक एक और एक्सप्रेसवे के निर्माण का प्रस्ताव रखा है। और दोस्तों ये जो गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे होगा इसकी कुल लंबाई में से 450 किलोमीटर का जो हिस्सा है वो बिहार से होकर के गुजरेगा।
ये जो नया प्रस्तावित एक्सप्रेसवे है ये गोपालगंज से बिहार में प्रवेश करेगा और इसका अंतिम छोर किशनगंज में होगा। इसमें अगर देखा जाए कि बिहार के किन किन जिलों में ये एक्सप्रेसवे गुजरेगा तो आपको ध्यान रखना है बिहार के सीवान, छपरा, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, सहरसा और पूर्णिया, ये बिहार के वो डिस्ट्रिक्ट हैं जिनमें से ये गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे गुजरेगा। अब दोस्तों अगर इस एक्सप्रेसवे की बात की जाए कि इसकी कुल लंबाई कितनी होगी तो आपको ध्यान रखना है 515 किलोमीटर। 515 किलोमीटर ये लंबा एक्सप्रेसवे होगा। कहीं कहीं पर आपको 514 भी मिल सकता है, तो आपको ध्यान रखना है लगभग 514 या 515 किलोमीटर इसकी लंबाई होगी। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है ये एक्सप्रेसवे कहाँ से कहाँ तक जाएगा, तो ये Uttar Pradesh के गोरखपुर से सिलीगुड़ी, पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी तक जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लखनऊ में आयोजित भारत हस्तशिल्प महोत्सव 2021 की थीम क्या है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, आत्मनिर्भर भारत की ओर एक कदम। Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में 30 नवंबर से 14 दिसंबर तक भारत महोत्सव 2021 की शुरुआत आसियाना स्थित कांसीराम स्मृति उपवन में हो रही है। इस महोत्सव की थीम क्या रखी गई तो ध्यान रखना है आत्मनिर्भर भारत की ओर बढ़ते कदम, ये इस महोत्सव की थीम रखी गई। इस 15 दिवसीय महोत्सव में Uttar Pradesh के अलावा बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र सहित देश के 28 राज्यों की संस्कृति, हस्तशिल्प, लोक संगीत, नृत्य, खान-पान के अलावा वहां की और भी चीजें आने वाले लोगों को दिखाई पड़ेंगी। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि ये जो महोत्सव है ये कितने दिनों का होगा, तो ये 15 दिवसीय महोत्सव होगा। और ये कब शुरू हुआ, तो ये 30 नवंबर को शुरू हुआ, जो कि 14 दिसंबर तक चलेगा। और इसका जो आयोजन है वो कहाँ पर किया जा रहा है, तो अच्छे से ध्यान रखना है Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में इसका आयोजन किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस, वर्ल्ड एड्स डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 1 दिसंबर को। हर साल 1 दिसंबर को पूरी दुनिया में विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। इसके पीछे मुख्य उद्देश्य एड्स के बारे में जन जागरूकता बढ़ाना है। विश्व एड्स दिवस की इस साल की थीम क्या रही, तो ध्यान रखना है असामान्यताओं को समाप्त करें, एड्स का अंत करें। ये 2021 की एड्स दिवस की थीम रही। सबसे पहले विश्व एड्स दिवस कब मनाया गया था, तो साल 1988 में सबसे पहले एड्स दिवस मनाया गया था। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि हर साल एड्स दिवस कब मनाया जाता है, तो 1 दिसंबर को हर साल विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। और इस साल इस दिवस की थीम क्या रही, तो इसे भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, किस मशहूर फुटबॉलर ने रिकॉर्ड सातवीं बार सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का बैलन डी ओर अवार्ड जीत लिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Lionel Messi ने। अर्जेंटीना के स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने रिकॉर्ड सातवीं बार बैलन डी ओर 2021 का खिताब जीत लिया है। लियोनेल मेसी सबसे ज्यादा बार इस खिताब को जीतने वाले खिलाड़ी हैं और इस अवार्ड को सबसे ज्यादा बार जीतने वाले दूसरे खिलाड़ी कौन है? तो आपको ध्यान रखना है पुर्तगाल के स्टार खिलाड़ी हैं रोनाल्डो, जो कि इस अवार्ड को सबसे ज्यादा बार जीतने वाले दूसरे खिलाड़ी हैं और इस बार ये छठवें स्थान पर रहे, तो इसे आपको ध्यान रखना है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने पांच बार इस खिताब को जीता। बता दें कि बैलन डी ओर अवार्ड फ्रांस की फुटबॉल पत्रिका बलोन डी ओर द्वारा हर साल दिए जाते हैं। यह अवार्ड क्लब और राष्ट्रीय टीम से एक साल में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि 2021 का बैलन डी ओर अवार्ड किसने जीता है, तो ये जीता है अर्जेंटीना की स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने। और ये जो लियोनेल मेसी हैं ये सबसे ज्यादा इस अवार्ड को जीतने वाले खिलाड़ी हैं, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। और इन्होंने इस बार इस अवार्ड को सातवीं बार जीता है, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। और जो दूसरे नंबर पर है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, वो इस अवार्ड को पांच बार जीत चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने call your cop mobile app launch किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, नागालैंड ने। नागालैंड के पुलिस ने call your cop mobile app launch किया। ऐप को Excel Logics tech solutions private limited द्वारा विकसित किया गया था। ऐप राज्य के सभी नागरिकों को, विशेष रूप से संकटग्रस्त लोगों को सीधे पुलिस से संपर्क करने में सक्षम बनाएगा, क्योंकि यह केवल एक क्लिक की दूरी पर आसानी से उपलब्ध है। ऐप में एक निर्देशिका, अलर्ट, पर्यटक सुझाव, एसओएस, निकटतम पुलिस स्टेशन और खोज शामिल है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अगर पूछा जाता है कि कॉल your cop ये किस राज्य की पुलिस ने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है, तो आपको ध्यान रखना है नागालैंड की पुलिस ने इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। और इस एप्लीकेशन को विकसित किसने किया है, तो आपको ध्यान रखना है Excel Logics tech solutions private limited द्वारा इस ऐप को विकसित किया गया है। और ये जो मोबाइल एप्लीकेशन है ये क्या काम करेगा, तो ये एप्लीकेशन राज्य के सभी नागरिकों को सीधे पुलिस से संपर्क करने में सक्षम बनाएगा। अगला क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश ने अभी हाल ही में भारत का कौन सा पहला प्रमाणित जैविक फल लॉन्च किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, कीवी। 28 नवंबर 2021 को अरुणाचल प्रदेश के जीरो वैली फार्म से भारत की एकमात्र प्रमाणित जैविक कीवी को आदि महोत्सव नामक एक मेगा राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव में लॉन्च किया गया। जीरो वैली अरुणाचल प्रदेश में लोअर सुबनसिरी जिले का एक शहर और जिला मुख्यालय है। यह उत्सव नई दिल्ली में दिल्ली हाट आईएनए में आयोजित किया जा रहा है। अरुणाचल प्रदेश पहला ऐसा भारतीय राज्य है जिसने mission organic value chain development for north east region के तहत कीवी फ्रूट का जैविक प्रमाणीकरण प्राप्त किया है। यह योजना उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए शुरू की गई केंद्र सरकार की योजना है। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना ही क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अरुणाचल प्रदेश जो ये भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने mission organic value chain development for north east region के तहत कीवी फल का जैविक प्रमाणीकरण प्राप्त किया है। तो यहाँ पर आपको फल का भी नाम ध्यान रखना है कि किस फल का जैविक प्रमाणीकरण प्राप्त किया, तो ध्यान रखना है कीवी का, और राज्य का नाम ध्यान रखना है तो अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने संजय दत्त को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Arunachal Pradesh ने। अरुणाचल प्रदेश सरकार ने संजय दत्त को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया है। राहुल मित्रा को ब्रांड सलाहकार नियुक्त किया गया। उन्हें 29 नवंबर 2021 को राज्य के नामकरण के 50वें वर्ष के अवसर पर स्वर्ण जयंती समारोह के अवसर पर नियुक्त किया गया। संजय दत्त मादक द्रव्यों के सेवन पर पहल की एक श्रृंखला पर राज्य के स्थानीय युवाओं के साथ जुड़ेंगे। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि किस राज्य सरकार ने संजय दत्त को राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, तो आपको ध्यान रखना है अरुणाचल प्रदेश सरकार ने। अब यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश की बात है तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है पेमा खांडू और अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर है बी डी मिश्रा। और अरुणाचल प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो ध्यान रखना है दो यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या है और एक यहाँ पर राज्यसभा सीट की संख्या है। अगला क्वेश्चन है, किस संस्थान ने पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए इंडिया अवार्ड 2021 की घोषणा की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, International Press Institute यानी आईपीआई ने। पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए International Press Institute India award 2021 को संयुक्त रूप से एनडीटीवी के श्रीनिवासन जैन और मरियम अलावी और the week के लक्ष्मी सुब्रमण्यम और भानु प्रकाश चंद्र को दिया गया है। इस पुरस्कार में प्रत्येक टीम के लिए एक लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक ट्रॉफी और एक प्रशस्ति पत्र शामिल है। यहाँ पर आईपीआई होगा, आईपीआई यानी इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट इंडिया की स्थापना इकहत्तर साल पहले न्यूयॉर्क में पंद्रह देशों के संपादकों के एक समूह ने की थी। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि International Press Institute India award 2021 ये किसे दिया गया है, तो संयुक्त रूप से एनडीटीवी के श्रीनिवासन जैन और मरियम अलावी और the week के लक्ष्मी सुब्रमण्यम और भानु प्रकाश चंद्र को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने चार धाम देवस्थानम प्रबंधन अधिनियम को निरस्त करने की घोषणा की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, उत्तराखंड ने।
उत्तराखंड सरकार ने चार धाम देवस्थानम प्रबंधन अधिनियम को निरस्त करने की घोषणा की है। इस अधिनियम ने बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री और उनचास अन्य मंदिरों के चार प्रतिष्ठित हिंदू मंदिरों को एक तीर्थ बोर्ड के दायरे में लाया। कानून ने बोर्ड को तीर्थ स्थलों के प्रबंधन के लिए सर्वोच्च शासी निकाय के रूप में नीतियां बनाने, व्यय की मंजूरी आदि की अनुमति दी है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि उत्तराखंड सरकार ने चार धाम देवस्थानम प्रबंधन अधिनियम को निरस्त करने की घोषणा की है और इस अधिनियम ने जो है बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री और उनचास अन्य मंदिरों के चार प्रतिष्ठित हिंदू मंदिरों को एक तीर्थ बोर्ड के दायरे में लाया गया है इस अधिनियम के तहत। अब दोस्तों यहाँ पर उत्तराखंड की बात है तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी और उत्तराखंड के गवर्नर हैं गुरमीत सिंह। और उत्तराखंड में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है तो आपको ध्यान रखना है पांच यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या है और तीन यहाँ पर राज्यसभा सीटों की संख्या है, तो इसे भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये थे 2 दिसंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल की वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। भारतीय रेलवे ने निम्न में से किस राज्य में दुनिया का सबसे ऊंचा यानी 141 मीटर ऊंचा रेलवे ब्रिज का निर्माण कर रहा है? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, मणिपुर। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में पृथ्वीराज चौहान शासनकाल के दुर्लभ सोलह सिक्के कहाँ पाए गए? ऑप्शन नंबर ए है बागपत, बी है बरेली, सी है सोनभद्र और डी है कुशीनगर। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.